नमस्कार दोस्तों, Gharelu Khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, पितृपक्ष में दान पुण्य करने से पूर्वज प्रसन्न होते हैं, ये तो आप लोग सभी लोग जानते होंगे, और आर्थिक स्थिति भी समृद्धि, आर्थिक समृद्धि भी बनी रहती है। इस अवधि में श्राद्ध पक्ष में किए गए दान से पितरों की कृपा तो प्राप्त होती ही है, बल्कि पितृदोष भी समाप्त होता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे पितृपक्ष में सात वस्तुओं का करे दान, बन जाएंगे आप धनवान। जी हाँ दोस्तों, आप इन सात वस्तुओं का अगर पितृपक्ष के दौरान दान करेंगे तो आपकी आर्थिक स्थिति समृद्ध होगी, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। तो वो कौन-कौन सी सात चीज़ें हैं और उनके दान का क्या महत्व है, क्या मान्यता है, ये संपूर्ण जानकारी मैं दूंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहली चीज़ है काला तिल। काला तिल भगवान विष्णु को प्रिय होने के साथ-साथ श्राद्ध के हर कर्म में आवश्यक होता है। तिल का दान करने से पितर आने वाली परेशानियों से बचाते हैं। दूसरा, भूमि। महाभारत के अनुसार अनजाने में हुए पापों से मुक्ति भी भूमि का दान करने से मिल जाती है। भूमि दान से यश, मान सम्मान एवं अस्थायी संपत्ति में वृद्धि होती है। चांदी। पुराणों में पितरों का निवास स्थान चंद्रमा के ऊपरी भाग में बताया गया है। चांदी, चावल, दूध से पितर प्रसन्न होते हैं। चांदी का दान करना भी बहुत शुभ फलदायी होता है। वस्त्र। पूर्वजों पर भी मौसम परिवर्तन का प्रभाव पड़ता है, उन्हें भी सर्दी गर्मी का एहसास होता है। ऐसे में जो अपने पितरों के निमित्त वस्त्र दान करते हैं, उन पर पितरों की कृपा बनी रहती है। दोस्तों, गुड़ और नमक। घर में लड़ाई झगड़े दूर करने के लिए पितरों के निमित्त गुड़ एवं नमक का दान अवश्य करना चाहिए। गरुड़ पुराण के अनुसार नमक के दान से यम का भय भी दूर होता है। जूते चप्पल। पितरों की शांति के लिए जूते चप्पल का दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। पितरों के निमित्त किसी गरीब को जूते चप्पल अवश्य दान करें। छतरी। पितरों के नाम से छतरी का दान करने से भी जीवन में सुख शांति आती है। छाते का दान करने से पूर्वज प्रसन्न होते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी, पसंद आई हो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। Thanks.